डाल है छोटा मटर का और ये पेपे पापाई पापाई और इसको अभी देखो कैसे निकाला जा रहा है इसको बनाएंगे बड़ अच्छा सा एक बड़ी अच्छी जा दोस्तो हलो दोस्तो तपन फेमिली बुलोग में आप सभी का स्वागत है दोस्तो दोस्तो आप लोग कैसे हो मैं ऐसा करता हूं कि आप लोग खुश होंगे स्वस्तों दोस्तो तो आज मैं एक और नया वीडियो लेकाया हूं आप सभी के लिए बहुती आप सभी के लिए बहुती अच दोस्तों आज दोफेर का खाना में एक बहुत ही अच्छे चीज बनाएगी नन्दीता जी और पेपाई और सपेद चाओल और चनावाली दाल के साथ मिलाकर इसको भीगो दिया है अभी कुछ देर के लिए क्योंकि नहीं तो फेर बाटन में मुश्किल आएगा तो अभी इसको निकाला जाएगा बारिक बारिक करके ननीता जी यह वीडियो लास्ट तक देखना है दोस्तों इसकिप मत कशिए का लास्त तक देखना है वीडियो बहुत ही अच्छी वीडियो हने वाली है दोस्तों सब्सक्राइब कीब नहीं और आसाद देव तक फोटो लगाया है अच्छा-सया जी अभाव है यह मुर्ज़दी, मुर्मुड़ा है लेखो कितना बड़ा वह था बॉरा है, मुर्मुड़ा。 तो दॉस्तों देख सकते हैं, आजका हम लोग खहना मनाएंगे क्योंकि सबजी नहीं है, और इसलिए यह देखो यह इसमें क्या है आतब चाल है आतब चाला डाल है छोटा मटर का और यह पे-पे पापाई पाई और इसको अभी देखो पेसे निकाला जा रहा है इसको बनाएंगे बढ़ अच्छा सा एक बढ़ी अचीज आद दोस्तों वीडियो में बढ़े आप ल करके कर में अपामस्तांcause यह दो अज्युक्ता रहा है नोरा यह जोग्यास कर दोस्तों के दोस्तों किल दोस्त देखने का नीव क्योंट की मिक्सके लगास da aqui तर आंटे आने यह किसका है इदर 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 आए इदर तो इन एक तुरी देव जी भी स्कूल सा आगी आवी दोस्तों देख सकते हों और में जुता जी इदर खना बना रही है बहुत ही अच्छा चाहा और मैं यह जो गिर गया था दोस्तों यह जो गिर गया था ना इसको मैं अच्छा से करें यह गिर गया था दोस्तों पूरा यह पूरा यह खुटी लगाया इसको अभी और इसको भी गेट अच्छा से बनाएंगा देख सकते हों दोस्तों यह भी गिर गया था बारिस के बज़े से और इदर साइड भी गिर गया थ कि अअब इसको मैं अच्छा से रेडी कर दिया हूँ वर नरका रोगा अभी क्या मेरा पकर ओंशा ने दोस्तो तो इसको पीशा जा रहा है जो इसमें सपेद चाउल है और चैने वाली डाल है इसको पीशा जा रहा है और पेपाई को क्या बोलता है यह तो बंगला में बोलता है हुआ है ऐघभागा की सबी त्यार हो रहा है नो यह पीशा राव में जो शपेद चाउल और पेचने वाली डाल और पापाई ही लिए हुआ है बोलता है उसका आपना कमेंट के जाएग दोस्तों ग्हें मालूम नहीं इतना है यह देख सकते दोस्तों इसको पीस आ जा रहा है अच्छा से अच्छा से पीस लिया जाएगा इसको और पीस के इसको रेडी किया जा रहा है अभी और यह कटिंग करके बारिक करके घिसाई करके इसको पापाई को रेडी किया गया है इसको हिन्ने में क्या बोलते है दोस्ता अब लोग क्मेंग्ट कीई थे तो देख सकते दोस्तों इसको मिलाने के लिए त्यारि कर रहा है कि इसको मिक्स किया जाएगा भी कि जो पापाई है हो बारिग-बारिग करके कटिंग कर लिया है और इसको अब है is इसको अभी डाला जा रहा है और इसको अच्छा से मिक्स किया जाएगा तो ऐसा बाड़ा कभी आपने आप लोगों ने किसी में भी बना के अगर टेस्ट किया हो तो जरू कमें किजिएगा दोस्तों मैं तो लाइप में फार्स टाइम टेस्ट करूंगा और कोई भी मैं सुना है बहुत ही टेस्टी होता है लेकिन इसलिए आज बना रहे है दोस्तों ने जिदा जी यह हल्दी दे रहा है भी देख सकते हो इसमें हल्दी दिया जा रहा है और अभी देख सकते दोस्तों यह नमक दे रहा है भी इसमें नमक भी दे रहा है भी नमक दे देंगे चुका दोस्तों और इसको अच्छा से नमक और हदी देखे हुए इसको अच्छा से मिफ्शस्किया जाएगा इसमें क्या क्या वह मालू पें दतो सपेद चावल हुए चने वाली दडाल हुआ और आपके जो पोलता है प्रपाई वह उसको घिसा करके बारिक करके उसको मिक्स किया जा रहा है अभी यानिकि एक दो तीन तीन आइटेम इसमें और इसमें हल्दी और नमक देखे इसको मिक्स किया जा रहा है दोस्तों अब इसको मिक्स किया जा रहा है में एक थोड़ा गरम किया जाएगा और फिर इसमें कारोबर इस्टाट किया जाएगा तो देख सकते दोस्तों जैसिके यह एवी तेल गरम हो चुका है इसमें बड़ा तला जाएगा भुजेगा इसमें आस्ता simplement से दोस्तों अ मही देखो दोस्तों अभी इसको स्टार्ट किया जा रहा है तेल गरम हाच दूस्तों अभी स्टार्ट किया गया है देख नहीं जेदर अब इतक भें तो जैसे टार्ट किया अभी स्टार्ट है करें करें कर दो कर दो दोस्तो फाइनली हमारा जो आइटेम है बनके त्यार है देख सकते दोस्तो और बहुत ही महनत लगता है दोस्तो वीडियो बनाने में अगर थोड़ा सा भी पसन आए तो लाइक कोमेंट शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तो मेरे चैनल में फास्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक् कर लो भाई कलो सब्सक्राइब करने में कूछ नहीं जाता रहे वाई तो चलते हैं दोस्तो आज की लेट नहीं तो ему को कर खना भी देर आया देख सकते दोस्तों हमारा थोड़ा लेट होगा तो आज के लिए इतना है दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में बहुत जल्द तब तक के लिए